आज की इस video के अंदर dosto main aapko batane vala hun कि paytm app ko kaise chalate hain. Agar aap Paytm में अपनी बैंक को ऐड करके पैसे वगैरह भेजना चाहते हो, पैसे लेना चाहते हो, बैंक बैलेंस चेक करना चाहते हो, तो ये सभी काम आप कैसे करोगे, आज की इस video के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में paytm app को डाउनलोड करना है। अगर आपने पहले से डाउनलोड किया हुआ है तब आप उस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और यहाँ पर आपको डिलीट का बटन मिल जाएगा। अगर यहाँ नहीं मिलता है तब आप आई बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल का बटन मिल जाएगा और अनइंस्टॉल के बटन पर क्लिक करके आपको इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन से डिलीट कर देना है। और जैसे ही ये ऐप आपके मोबाइल फ़ोन से डिलीट हो जाए उसके बाद जो आप ये वीडियो देख रहे हो उसके आप टाइटल पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आपको paytm app को लेटेस्ट वर्जन में डाउनलोड करने की लिंक मिल जाएगी। आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा और यहाँ से आप लेटेस्ट वर्जन का paytm app download कर लेंगे। जब आप यहाँ से डाउनलोड करोगे तो इसमें आपको फ़ायदा ये होगा कि आपका Paytm लेटेस्ट वर्जन में डाउनलोड होगा, जिससे आपको इसमें अपना अकाउंट बनाते समय कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। साथ ही जब आप पहली ट्रांजैक्शन करोगे इस लिंक से डाउनलोड करने के बाद, तब आपको पहली ट्रांजैक्शन पर ग्यारह रुपये का कैशबैक मिल जाएगा। जैसे ही ऐप इंस्टॉल हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पर ओपन पर क्लिक करना है और जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके मोबाइल फ़ोन में ये ऐप ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, मतलब जिस मोबाइल नंबर से आप Paytm को चलाना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। साथ ही इसमें एक ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको अपना वही मोबाइल नंबर डालना है जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में लगा है। अगर आप दूसरा मोबाइल नंबर डाल देंगे तब आप अपनी बैंक को ऐड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दोनों में डिफरेंट मोबाइल नंबर हो जाएगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अलाउ पर क्लिक करेंगे, जो भी परमिशन मांगे उन सभी परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। और उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। सिंपली आप उस ओटीपी को डालेंगे, ओटीपी को वेरीफाई किया जाएगा और आपका जो paytm app के अंदर अकाउंट है वो बन जाएगा। यहाँ पर आपको स्किप पर क्लिक कर देना है, do it later पर क्लिक कर देना है और आपके मोबाइल फ़ोन में कुछ इस प्रकार से ये ऐप ओपन होकर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप paytm app के अंदर अपना अकाउंट ओपन कर लेंगे और इसके बाद अब आपको सिंपली इसमें अपनी बैंक को ऐड करना होगा। मतलब जिस बैंक को आप Paytm के अंदर जोड़ना चाहते हो अपनी, उस बैंक को अब आपको इसमें ऐड करना होगा। तो बैंक ऐड करने के लिए आप या तो यहाँ पर चेक बैंक बैलेंस पर क्लिक करेंगे, आपको यहीं पर चेक बैंक बैलेंस का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसमें बैंक को ऐड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप प्रोसीड पर क्लिक करके इसमें अपनी बैंक ऐड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से नहीं ऐड करना चाहते हैं तब आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आप नीचे आएंगे, यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इसमें अपनी बैंक को ऐड कर पाएंगे।
आपको ऐड आ बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है और जिस भी बैंक में आपका खाता है उसको आपको इसमें ऐड कर लेना है। जैसे मेरा खाता बैंक ऑफ बड़ौदा में है तो यहाँ पर वो बैंक दिख रही है। अगर आपकी बैंक यहाँ पर नहीं दिख रही है तब आप सर्च पर क्लिक करके उस बैंक का नाम सर्च कर सकते हैं और वो बैंक आपके सामने आ जाएगी। जैसे मेरा खाता बैंक ऑफ बड़ौदा में है तो सिंपली मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद मेरे मोबाइल नंबर के द्वारा मेरी बैंक को खोजा जाएगा और मेरी बैंक यहाँ पर कुछ इस प्रकार से निकलकर मेरे सामने आ जाएगी। जब आप पहली बार अपनी बैंक को कहीं पर ऐड करते हैं, चाहे फ़ोन पे पर ऐड करें या फिर गूगल पे पर या फिर Paytm पर, तब आपको उसका फर्स्ट टाइम यूपीआई पिन बनाना होता है। मैंने अपनी इस बैंक को अपने फ़ोन पे गूगल पे में ऐड करके रखा है और मैं इसमें ऐड करने आया हूँ। तो जो यूपीआई पिन मैंने उसमें बनाया था वही यूपीआई पिन इसमें भी बना रहेगा। लेकिन जब आप पहली बार अपनी बैंक को कहीं पर जोड़ते हो तब आपको उसका यूपीआई पिन बनाना होता है और उस केस में आपके सामने यूपीआई पिन के सामने चेंज का ऑप्शन नहीं आता है बल्कि सेट पिन का ऑप्शन आता है। तो आप उसी सेट पिन पर क्लिक करेंगे यूपीआई पिन बनाने के लिए। और यूपीआई पिन अब आपको बनाने के लिए यहाँ पर आपको अपने डेबिट कार्ड के लास्ट के सिक्स डिजिट डालने होंगे। मतलब जो आपका बैंक ऑफ बड़ौदा का एटीएम कार्ड है उसके लास्ट के सिक्स डिजिट जो भी हों उनको आपको यहाँ पर डालना है, उसकी एक्सपायरी आपको यहाँ पर डालना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। साथ ही ये जो यूपीआई पिन बनाया जाता है ये इसलिए बनाया जाता है क्योंकि इसी से सारी ट्रांजैक्शन होती हैं। अगर आप कहीं पर पैसे भेजोगे तो वहाँ पर आपसे यही यूपीआई पिन मांगा जाएगा, बैंक बैलेंस चेक करोगे तो वहाँ पर आपसे यही यूपीआई पिन मांगा जाएगा। जैसे ही आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करोगे उसके बाद आपकी बैंक की तरफ से आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और सही के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने कार्ड का पिन डालना होगा, मतलब जो पिन आप एटीएम मशीन में डालते हैं, एटीएम मशीन से पैसे निकालते समय, वही पिन आपको यहाँ पर डालना होगा और सही के बटन पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप सही के बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। मतलब अब आप अपनी इस बैंक का जो भी यूपीआई पिन रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं। तो सिंपली आप अपनी बैंक का एक स्ट्रॉन्ग यूपीआई पिन क्रिएट करेंगे क्योंकि इसी से सारी ट्रांजैक्शन होंगी और इसको आपको किसी को बताना नहीं होता है। जैसे ही आप अपना एक बार यूपीआई पिन डाल दें, आपको सही के बटन पर क्लिक करना है और फिर आपको कंफर्मेशन के लिए अपना यूपीआई पिन यहाँ पर दोबारा डालना होगा। और दोबारा डालने के बाद जैसे ही आप सही के बटन पर क्लिक करोगे तो आपकी बैंक का जो यूपीआई पिन है वो सेट हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपनी बैंक का यूपीआई पिन बना लेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको Paytm में अपना अकाउंट खोलना है और अपनी बैंक को ऐड करके उसका यूपीआई पिन बना लेना है। और इसके बाद अब आप जो कुछ भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। अगर आपको अपनी बैंक का बैलेंस चेक करना है तब आप इस पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद अपनी बैंक के सामने चेक बैलेंस पर क्लिक करेंगे। जो यूपीआई पिन आपने बनाया है वो यूपीआई पिन डालेंगे और उसको डालने के बाद जैसे ही आप सही के बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपकी बैंक का बैलेंस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दरअसल मैंने यहाँ पर अभी अपने मोबाइल नंबर को वेरीफाई नहीं किया है, तो एक बार यहाँ पर मुझको वेरीफाई करना पड़ा है। फिर से मैं यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डाल के अपना बैलेंस चेक कर सकता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी बैंक का बैलेंस यहाँ पर पता चल गया है। इसके अलावा अगर आप किसी को पैसे भेजना चाहते हैं तब आप क्यूआर से पैसे भेज सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे, कैमरा की परमिशन देंगे, उसके बाद कुछ इस प्रकार से क्यूआर कोड स्कैन कर लेंगे और जैसे ही आप स्कैन करोगे तो आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे मैंने एक क्यूआर कोड स्कैन किया है, जितनी पैसे मैं भेजना चाहता हूँ वो पैसे डालूंगा, प्रोसीड सिक्योरली पर क्लिक करूँगा, अपनी बैंक सेलेक्ट करूँगा, पे पर क्लिक करूँगा और यूपीआई पिन डालने के बाद जैसे ही सही के बटन पर क्लिक करूँगा तो हमारी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पेमेंट कंप्लीट हो गई है। तो इस प्रकार से आप क्यूआर कोड से पैसे भेज पाएंगे। इसके बाद अगर आप यहाँ पर मतलब मोबाइल नंबर पर भेजना चाहते हैं तो टू मोबाइल और कॉन्टैक्ट पर क्लिक करेंगे। जो भी मोबाइल नंबर आप जिस पर भेजना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर डालेंगे और मोबाइल नंबर पर आप पैसे भेज पाएंगे। साथ ही अगर वो मोबाइल नंबर आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में है तो आपको इसको कॉन्टैक्ट लिस्ट की परमिशन देनी है और आपके सारे कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दिखने लगेंगे और जिसको भी आपको पैसे भेजना है उसको आप यहाँ से भेज सकते हैं। अगर आपको किसी को बैंक या यूपीआई आईडी पर भेजना है तब आप इस पर भेज सकते हैं। अगर आपको अपनी हिस्ट्री चेक करनी है, मतलब कहाँ पर आपने पैसे भेजे, कहाँ से आपको मिले, तो वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। सारी हिस्ट्री आपको यहाँ पर दिख जाएगी। जहाँ पर भी आपने पैसे भेजे होंगे, जहाँ से मिले होंगे, उनको आप यहाँ पर देख सकते हैं। मोबाइल रिचार्ज करने के लिए आप मोबाइल रिचार्ज पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप मोबाइल रिचार्ज कर पाएंगे। अपना मोबाइल नंबर डालना है, जितना रिचार्ज करना है वो रिचार्ज कर लेना है और आपकी पेमेंट को कैसे ही कंप्लीट करेंगे आप तो आपका रिचार्ज कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप paytm app को चला सकते हैं, इसमें बैंक ऐड कर सकते हैं और पैसे वगैरह सेंड कर सकते हैं, जिसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप उसे हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।